तो हेलो नमस्ते सत श्री अकाल केम छो and welcome back to my channel. तो अगर आप INSTAGRAM यूज़ करते हो तो आपको एक चीज़ तो पता ही होगी दैट मिनी vlogs का जो ट्रेंड है वो आजकल बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है among the youth and the creators. और मतलब हर दूसरा बंदा मिनी vlogs बना रहा है, कहीं पे ट्रैवल कर लिया या फिर एक day in in their life या फिर कोई भी चीज़ का ना एक मिनी व्लॉग बन रहा है। तो मैंने भी काफ़ी सारे मिनी vlogs डाले, I guess मैंने पंद्रह बीस पच्चीस पता नहीं कितने सारे तो मिनी vlogs डाल दिए। जहाँ पे भी मैं जाता हूँ मैं एक दो या मिनी vlogs तो बनाता ही हूँ। तो मेरे को हमेशा है ना एक कॉमेंट तो आता ही है कि अमन तूने इसको एडिट कैसे किया है। तो मैंने सोचा यार अब इतने सारे लोग पूछ ही रहे हैं तो ये मैं एक रील में नहीं बताऊंगा कि मैं मिनी vlogs कैसे एडिट करता हूँ। मैं एक अलग से यूट्यूब वीडियो बनाता हूँ and I tell you all that how do I visualize, how do I shoot and then how do I edit the mini vlogs. And making mini vlogs is not as easy as it seems to be. सबको लगता है कि यहाँ पर शूट कर लिया, रैंडमली डाल दिया और डाल दिया, अब नहीं, वैसा नहीं होता है। इसके पीछे भी काफी सारा विजुअलाइजेशन जाता है। तो मैं इस वीडियो में आपको सब कुछ इन डेप्थ बताऊंगा एंड लास्ट में मैं आप लोगों को एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे मेरा एक रील 1.4 मिलियन व्यूज तक गया था, वो भी सॉर्ट ऑफ मिनी व्लॉग ही था, बट वो टाइम पे मिनी व्लॉग का ट्रेंड नहीं था। But before I start this video I would like to thank the sponsor of this video, that is Flipkart. Recently मैंने कुछ चीजें मंगाई है Flipkart से अपने ग्रूमिंग वगैरह के लिए। उसमें से सबसे पहली जो चीज है वो है the Ustraa de tan cream, the Bombay Shaving Company charcoal face wash, the Bombay Shaving Company charcoal peel off mask and the Beardo hair serum. Flipkart एक ऐसी जगह है जहां पे you can choose from the widest range of products, you get the best selection at affordable rates, there are stock upon grooming essentials and you get genuine international products at the best price. Also let me tell you one more thing कि Flipkart पे आपको ग्रूमिंग प्रोडक्ट्स पे अप टू 75% ऑफ मिलेगा, तो आपका जो बचत है वो भी होते रहेगा। जितने भी प्रोडक्ट्स मैंने Flipkart से मंगाए उसमें से मेरा personal favourite product is this de tan cream, because यार कहीं भी आप जब ट्रैवल करते हो ना तो धूप होती है, ठीक है। आप दिन के टाइम पे ऑब्वियसली आपको बाहर निकलना पड़ेगा, आपको कंटेंट शूट करना पड़ेगा, मिनी vlogs शूट करना पड़ेगा, तो वो टाइम पे ना स्किन बहुत ज़्यादा टैन हो जाता है। एंड सुबह जो मेरा फुटेज होता है शाम तक मतलब ऐसा हो जाता है कि मेरा फेस पूरा अलग ही दिखता है। और अभी मैं रिसेंटली करजत भी गया था, ये लेके गया था, तो मेरा जो भी टैन जो मेरा हुआ था फर्स्ट डे पे वो रात तक मस्त मेरा सब टैन निकल गया था and and I was back to what I was early morning. So the link to all these products is in the description box. फटाफट जाओ, क्लिक करो और खरीदो and groom yourself from Flipkart. So now talking about mini vlogs, तो मिनी vlogs भी ना एक रील की तरह ही होता है, लेकिन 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 मिनी vlogs में the most interesting part is कि आप पूरा एक व्लॉग देख रहे हो, आप पूरा एक पर्टिकुलर सिनेरियो जान रहे हो about a particular person. For example मैं करजत गया था, वहाँ पे भी मैंने एक मिनी व्लॉग बनाया था, तो थर्टी फोर्टी सेकंड्स के अंदर मैंने मेरा पूरा ट्रिप दिखा दिया था। ऑल्दो इतना इन डेप्थ हम मिनी vlogs में नहीं दिखा सकते, वो यूट्यूब के vlogs में ही बनेगा, बट अगर आपको चाहिए ना कि एक छोटा थर्टी सेकेंड्स का अगर किसी को कुछ बताना है आपको, तो mini vlogs is the future, trust me. सबसे पहला question that I get is that how do you visualize mini vlogs. मान लो आपके दिन में तीन चीज़ें होगी, पहला होगा इंट्रोडक्शन, उसके बाद होगा आपका पूरा दिन और उसके बाद आपका होगा एंडिंग। तो जो इंट्रोडक्शन है आपको इस हिसाब से लेना, लेना है कि मान लो आप टैक्सी से ट्रैवल कर रहे हो तो that should be your first shot. बाद में जो मेन वीडियो होने वाला है that should be the place जहाँ का आप वीडियो बना रहे हो, that can be your office, that can be your travel place, that can be anything, ठीक है। और जो कंक्लूजन होगा that that should be something very light hearted and जिसके अंदर आप अपना फेस दिखा रहे हो। एंड में हमेशा अपना फेस दिखाओ, because इसका जो वैल्यू है ना वो बहुत है, बहुत ज़्यादा है, वो हम अभी नहीं समझते but once you grow in your life you understand कि फेस वैल्यू कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अब ये तो बात हो गई about visualising your mini vlogs अब बात करते हैं about how do I shoot it I shoot it with this iPhone 12 mini और अगर किसी दूसरे का फ़ोन होता है तो कभी कभी उससे कर लेता हूँ। बट I make sure कि मैं फ़ोन से ही करूँ, मेरे को कैमरा का झंझट रखने का नहीं रहता है। And I shoot it in a way कि मेरे को एडिटिंग में बहुत ईजी हो। आपने नोटिस किया होगा मेरे काफ़ी सारे पैनिंग शॉट्स है, काफ़ी सारे zoom in zoom out shots है तो मैं उस हिसाब से ही शूट करता हूँ। You can shoot it the way you want अगर आपको नॉर्मली स्टेबल शॉट्स लेना है तो आप स्टेबल शॉट्स भी ले सकते हो। मैंने रिसेंटली एक मिनी व्लॉग देखा था, जहाँ पे पूरा रील जो था उसके अंदर खाली स्टिल शॉट्स ही थे। दे वर वर्थ it मतलब वो जस्टिफाई कर रहा था कि स्टिल शॉट्स क्यों है। But if you are a beginner then I would suggest that try with the panning shots क्योंकि जितना ज़्यादा मूवमेंट होता है, उतना ज़्यादा व्यूअर का अटेंशन रहता है एक पर्टिकुलर मिनी व्लॉग में। एंड काफ़ी लोगों को लगता है मैं अपने लैपटॉप या अपने पीसी पे एडिट करता हूँ तो नहीं भाई, इतना मिनी vlogs में इतना मेहनत नहीं करता। I simply edit it on my phone itself कोई एक एप्लीकेशन है फ़िल्म फोर करके I don't know what what is the exact name you can search it on app store और गूगल स्टोर सॉरी फ़िल्म are नाम है उसका, मैंने पता नहीं क्या नाम बोला था। तो जैसा आप देख सकते हो मैंने कितने सारे प्रोजेक्ट्स रखे हुए हैं। तो I just open this project one मैंने एक नॉर्मल एकदम नॉर्मल मिनी व्लॉग बनाया था। I went to the gym मैंने वर्कआउट वगैरह किया और मैं रिटर्न आया। That's it पूरा यही था। एंड इसके ऊपर almost five thousand five thousand two hundred के आसपास व्यूज़ है। तो मतलब आप स्कोप देख रहे हो कितना ज़्यादा है। As you can see this entire interface यहाँ पे ना प्रीमियर प्रो की तरह ही काफ़ी सारे लेयर्स होते हैं, ठीक है? And every layer has a particular video footage और उसका आवाज़ वगैरह सब कुछ होता है। So first thing that you need to do is जितना भी आपका कॉन्टेंट है सबको इंपोर्ट करो, उसको अलग अलग लेयर पे डालो एंड उसके बाद आप खाली उतना सिलेक्ट करो जितना आपको चाहिए and that selection is very easy ठीक है? You just have to drag and select जो पार्ट आपको चाहिए, जितना आपको चाहिए तो मेरे को खाली इतना ही पार्ट चाहिए तो मैं इतना ही लूँगा, ठीक है? Once all that is done your your mini vlog is almost ready ठीक है? अभी तक रेडी हुआ नहीं ऑलमोस्ट रेडी है। Now comes the most tough and the most irritating and the most difficult part that is adding the transitions तो यहाँ पे जैसा बटन देख पा रहे हो एक ऐड ट्रांजिशन उसके ऊपर अगर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे काफ़ी सारे ट्रांजिशन आपको ऑलरेडी इनमेड रहते हैं। मतलब आपको कुछ एडिटिंग करना नहीं पड़ता है, जो आपको प्रीमियर में करना पड़ता है। And as I said mini vlogs के लिए इतनी मेहनत मत करो कि आप प्रीमियर में जाके प्रॉपरली एडिट करो unless your content is going to be like Ankit Bhatia ठीक है? तो यहाँ पे कोई भी ट्रांजिशन मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ। मेरा personal favourite is the zoom transition तो ऐसे ही जहाँ जहाँ आपको चाहिए कि हाँ यहाँ पे थोड़ा ट्रांजिशन होना चाहिए अच्छा लगेगा, वहाँ वहाँ पे ट्रांजिशन ऐड करो एंड आपका जो रील है वो फिर 90 परसेंट रेडी हो चुका है। So now comes the most creative part जहाँ पे आपकी क्रिएटिविटी फुल्ली टेस्ट होती है, वो ये है कि इतने सारे फुटेजेस है, अगर आपको इनको एंगेजिंग बनाना है तो इसमें मूवमेंट चाहिए। तो अगर मान लो स्टिल शॉट है एंड आपको इसमें मूवमेंट ऐड करना है तो you can add zoom in zoom out और what ever movement you want तो वैसे ही देखो बहुत सारे अपने लेयर्स है तो मैं पर्टिकुलरली इस लेयर पे कुछ ऐड करना चाहता हूँ because this is a very still shot ठीक है? तो इसके अंदर मैं क्या करूँगा I just go to effects panel and इसके अंदर मेरे को बहुत सारे इफेक्ट्स मिलेंगे, ठीक है? अगर मुझे मान लो जूम इन करना है तो ये मेरा जूम इन का थिंग हो गया। अगर मान लो मुझे जूम आउट करना है तो मैं जूम आउट भी कर सकता हूँ। Top left, top right, bottom left, बहुत सारा है, आपको जो सिलेक्ट करना है आप कर सकते हो। इसी के साथ स्पेक्ट्रम भी है, फ्लॉ भी है, ग्लिच इफेक्ट भी है। अगर आपको वो सब डालना है आप वो भी डाल सकते हो एंड देखो क्या फ़र्क आता है। इसके बाद हम आते हैं on adding the filters, because filters डाल दो, एक आपको एक अपर हैंड मिल जाता है of your video going viral compare to if you do not put any filter. इसी के अंदर है ना आपको इफेक्ट्स के बाजू में फिल्टर्स का भी ऑप्शन मिलेगा, जो फिल्टर ऐड करना है आप ऐड कर सकते हो। ये मेरा इसके अंदर पर्सनल फेवरेट बर्निंग है because ये काफ़ी टील एंड ऑरेंज वाला फील देता है and teal and orange is my favourite. तो अब सब कुछ होने के बाद जब आपका मिनी व्लॉग 99% तक रेडी हो चुका है, अब आपको लास्ट दो चीज़ें करनी है। उसके अंदर सबसे पहली चीज़ है add text if you want to. मैं यूजुअली टेक्स्ट नहीं ऐड करता हूँ, बट हाँ कभी कभी मैं ऐड कर लेता हूँ क्योंकि वो एक एस्थेटिक फील भी दे देता है एंड अगर आपको कुछ थोड़ा फनी भी कुछ डालना है तो आप वो भी डाल सकते हो एंड ओवरऑल आपका रील का जो मज़ा है वो ज़्यादा हो जाता है। टेक्स्ट वगैरह ऐड होने के बाद the last thing is the music and music is the most important thing in a mini vlog. Trust me, most important thing. अगर आप म्यूजिक गंदा चूज़ करोगे आपका व्लॉग नहीं चलेगा। अगर मैं एग्जांपल बताऊँ, एक मेरा ये मिनी व्लॉग है और एक मेरा ये मिनी व्लॉग है, ठीक है, दोनों पे ऑलमोस्ट सेम टाइप की एडिटिंग की है, सेम फिल्टर्स भी यूज़ किया है, कंटेंट भी ऑलमोस्ट सिमिलर ही है, बट ये वाले कंटेंट पे मेरा व्यूज़ ऑलमोस्ट 6000 है और इस पे 3000 के आसपास है बिकॉज इसके अंदर म्यूज़िक बहुत एंगेजिंग है, इसके अंदर म्यूज़िक एंगेजिंग नहीं है। And once the reel is ready, आप खुद देखो उसको 10-12 बार देखो एंड फिर इफ़ यू फील कि नहीं यार मुझे बोर हो रहा है या पर्टिकुलरली कोई क्लिप अननेसेसरी है उसको निकाल दो। ये यूट्यूब वीडियो नहीं है कि आप मतलब you know पूरा मिर्च मसाला डाल के एक वीडियो बनाओ, ये reels है। इसको जितना क्विक स्वीट सिंपल रखोगे उतना आपके लिए बेनिफिशियल होगा। सो you know इस वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बोला था कि एंड में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि, कि मेरा एक जो रील है वो 1.4 मिलियन व्यूज़ तक पहुंचा कैसे। तो ऐसे तो मुझे भी नहीं पता कैसे पहुंचा, बट अगर मैं थोड़ा सा एनालिटिक्स करूँ अपना तो I really feel कि उसका मेन रीज़न ये था कि मैंने लोकेशन का जो था, मैं जो वो पर्टिकुलर लोकेशन था वो मैंने एंड में बताया, ठीक है। तो always save your trump card for the end. मान लो आप कहीं घूमने जा रहे हो, ठीक है, एंड वो एक ऐसा लोकेशन है जो बहुत ज़्यादा कैची है, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, तो उसको स्टार्टिंग में रिवील मत कर दो, बिकॉज अगर आप स्टार्टिंग में रिवील करोगे तो व्यूअर वो ऑफ कर देगा, गूगल पे जाके सर्च करेगा, उसका काम हो जाएगा। वही अगर आप पूरा रील बताओगे एंड देन एंड में उस जगह का लोकेशन बताओगे तो बंदा पूरा रील भी देख रहा है, आपका कंटेंट भी अच्छा खासा चल रहा है, आपका वॉच टाइम बढ़ रहा है, आपका रिटेंशन बढ़ रहा है एंड ओवरऑल INSTAGRAM को लगेगा कि हाँ भाई ये रील अच्छा है, इसको पुश करो। And already INSTAGRAM is pushing reels a lot, मतलब हद पार पुश हो रहा है। मेरे 6000 7000 व्यूज़ आ रहे हैं reels पे, जो 10 मिनट लगता है बनाने को और 6-7 हज़ार व्यूज़। यहाँ पे साला एक एक दो दो घंटा लगता है विद स्क्रिप्टिंग एंड ऑल, इस पे आते मेरे को हज़ार दो हज़ार। And with this also make sure that you use a music that is very trending, ठीक है। आजकल अपने INSTAGRAM पे ना बहुत सारे ट्रेंड्स आने लग गए, तो जो भी सबसे ट्रेंडी म्यूजिक है ना उसको यूज़ करो। बट ऐसा भी नहीं हो कि आप मिनी व्लॉग बना रहे हो और आप कोई एकदम भलता सा हार्ट ब्रेक सॉन्ग यूज़ कर रहे हो, नहीं, वो नहीं करना। तो ये सब बताने के बाद भी I know काफ़ी लोग को डाउट रहेगा कि कैसे बनाना है, क्या बनाना है। तो व्हाट आई डू इज़ मैं यहाँ पर है ना मेरे 3 पर्सनल फेवरेट मिनी vlogs मैं यहाँ पे प्ले करूँगा, आप देखो, you will understand whatever I said in the video.
I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like.